नमस्कार, आप देख रहे हैं Capital TV और मैं हूं आपके साथ वक्ता। खबरों की खबर में आपका स्वागत है। खबरों की खबर में आज बात होगी एक बड़े खुलासे की, एक विस्फोटक बयान की और एक बड़े आरोप की। पीएम मोदी की सुरक्षा चूक मामले से जुड़ा ये बयान कई एंगल से देखा जा रहा है। पंजाब के फिरोजपुर में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का काफिला 15 से 20 मिनट के लिए फंस गया था, ये सभी जानते हैं। कुछ कथित किसान संगठनों ने सड़क जाम कर दिया था, जिसकी वजह से एक फ्लाईओवर पर पीएम मोदी अपने काफिले के साथ फंस गए थे। इसे पीएम की सुरक्षा में बड़ी चूक के तौर पर देखा गया और इस मामले पर सियासी घमासान मच गया। इसी बीच Shiromani Akali दल के नेता बिक्रम सिंह मजीठिया ने इस मुद्दे पर सीएम चरणजीत सिंह चन्नी पर गंभीर आरोप लगाए हैं। मजीठिया ने बड़ा आरोप लगाते हुए कहा है कि सीएम चन्नी और नवजोत सिंह सिद्धू के दफ्तर में साजिश रची गई थी। अकाली नेता मजीठिया ने कहा कि पीएम मोदी को चन्नी सरकार शर्मिंदा करना चाहती थी, इसीलिए उनके रूट को खाली नहीं कराया गया। मजीठिया ने सवाल पूछा कि सीएम चन्नी कहीं भी जाते हैं तो उन्हें कभी नहीं रोका जाता, फिर पीएम के साथ ऐसा क्यों किया गया? पंजाब के पूर्व कैबिनेट मंत्री विक्रम मजीठिया ने मीडिया से बातचीत में कहा, नाकारा डीजीपी बना दीजिएगा तो यही हाल होगा। ये यूपीएससी के पैनल में नहीं थे। मुख्यमंत्री पंजाब में रोज ट्रैवल कर रहे हैं, उनको तो कभी 20 मिनट कहीं नहीं रोका गया, उनकी तो सड़क जाम नहीं हुई। जब उनके लिए आप रास्ता क्लियर कर सकते हो तो प्राइम मिनिस्टर के लिए क्यों नहीं? ये कोई घटना नहीं बल्कि साजिश है। मुख्यमंत्री के ऑफिस में एक प्लानिंग हुई थी कि बीजेपी को और प्रधानमंत्री को शर्मिंदगी झेलनी पड़े, जो एक प्रधानमंत्री की जान को खतरे में डाल सकता है। वो मेरे खिलाफ तो कोई भी साजिश रच सकता है, मैं तो बहुत छोटी चीज हूं। मजीठिया यहीं नहीं रुके, उन्होंने आगे कहा कि सीएम चन्नी ने उनको हटा दिया, पहले यूज किया और अब यूज एंड थ्रो कर दिया।
एक बात बोली है इसमें कि जब आप इनकॉम्पिटेंट अफसरों को डीजीपी लगा दो, देखो सबको पता था कि ये यूपीएससी के पैनल में नहीं आएंगे, और अगर चीफ मिनिस्टर साहब पंजाब में रोज ट्रैवल कर रहे हैं, उनको तो कभी 20 मिनट कहीं रोका नहीं गया, उनके तो लिए सड़क जाम नहीं होती। जब उनके लिए आप रास्ता ढूंढ सकते हो और तो प्राइम मिनिस्टर के लिए क्यों नहीं ढूंढा गया? वो इसलिए नहीं ढूंढा गया क्योंकि एक प्लानिंग हुई थी चीफ मिनिस्टर के ऑफिस में कि ये प्राइम बीजेपी को, प्राइम मिनिस्टर को एम्बेरस करना है। नहीं तो अगर पीपीसीसी प्रेसिडेंट जाता, आपने कोई खबर आई है कि 20 मिनट किसी सड़क के ऊपर फंसे हुए थे जीटी रोड पे, प्राइम मिनिस्टर कैसे फंस गए? सो ये प्लानिंग एंड प्लॉटिंग जो एक प्राइम मिनिस्टर की जान को खतरे में डाल सकता है, मैं तो बहुत छोटी सी चीज हूं, मैंने तो एक नॉर्मल उदाहरण दिया और मैंने फैक्ट्स के साथ बात करी है। आफ्टर ऑल आज चन्नी साहब ने उनको हटा दिया, पहले यूज करा, अब यूज एंड थ्रो करा।
क्या लगता है कि इससे देश
और
चन्नी सेड कि केस।
की
इसकी अगर जब इंक्वायरी सही होएगी तो आप देखोगे कि it's not about Narendra Modi ji alone, it's about the prime minister's chair, it's a constitutional post, the most protected person is your prime minister of the country. आपने सारी दुनिया में मजाक उड़ा दिया है, और वो सिर्फ इसलिए क्योंकि आपकी पॉलिटिक्स थी। सो मेरा तो ये फंडामेंटल सवाल है कि जो लोगों इस प्लानिंग और प्लॉटिंग में थे, आप उनके तक पहुंचो ना।
और देश सर पंजाब को नुकसान,
ये जो क्योंकि ये प्लानिंग और प्लॉटिंग चीफ मिनिस्टर और पीपीसी के दफ्तर में हुई है, होम मिनिस्टर की इन्वॉल्वमेंट से हुई है।
पंजाब को काफी नुकसान हुआ है, पंजाब को कुछ।
मजीठिया ने CM Channi और सिद्धू पर मोदी के काफिले को रोकने की साजिश रचने का आरोप लगाया है। मजीठिया ने कहा है कि ये मोदी जी का सवाल नहीं है, ये प्रधानमंत्री पद का सवाल है जो कि एक संवैधानिक कुर्सी है। वो देश में सबसे ज्यादा सुरक्षा के हकदार शख्स हैं। सारी दुनिया में आपने आपसी पॉलिटिक्स के लिए देश का मजाक उड़ा दिया। मेरा तो मूल सवाल है कि जो लोग इस प्लानिंग की साजिश में थे, आप उन तक कब पहुंचोगे, क्योंकि ये प्लानिंग और प्लॉटिंग सीएम और पीपीसी के दफ्तर में हुई थी। पंजाब के गृह मंत्री का भी इसमें हाथ है। आपको बता दें कि 5 जनवरी को PM Modi Punjab के फिरोजपुर में कई विकास योजनाओं का लोकार्पण करने जा रहे थे। तीन कृषि कानूनों को वापस लेने के बाद पीएम का ये पहला पंजाब दौरा था। खराब मौसम की वजह से अंतिम समय में पीएम मोदी के काफिले को सड़क मार्ग से बठिंडा से फिरोजपुर जाना पड़ा, लेकिन फिरोजपुर पहुंचने से पहले ही एक फ्लाईओवर पर उनका काफिला 20 मिनट के लिए फंस गया। कथित किसान संगठनों को पीएम दौरे की भनक लग गई और उन्होंने सड़क जाम कर दिया। इस मामले में बीजेपी और कांग्रेस में वार पलटवार चल रहा है। एक तरफ जहां बीजेपी इस घटना को पीएम मोदी की सुरक्षा में चूक करार देते हुए पंजाब सरकार और पुलिस पर निशाना साध रही है, तो वहीं पंजाब सरकार और कांग्रेस पार्टी इसे ड्रामा बता रही है। वहीं पंजाब बीजेपी ने राज्य की चन्नी सरकार पर पीएम की जान जोखिम में डालने का आरोप लगाया है, तो पंजाब कांग्रेस का आरोप है कि रैली फ्लॉप होने की वजह से बीजेपी ध्यान भटकाने के लिए इस मुद्दे को उठा रही है। ड्रग्स केस में फंसे अकाली नेता बिक्रम मजीठिया को एक दिन पहले ही सशर्त अंतरिम जमानत मिलने के बाद मजीठिया ने शत प्रतिशत दावा किया कि चन्नी सरकार ने पीएम के काफिले को रोकने की साजिश की थी। मजीठिया ने कहा कि उन्होंने कभी सिद्धू को या चन्नी को इस तरह की बीच सड़क इंतजार करते तो नहीं देखा। मजीठिया ने कहा कि पीएम को नुकसान पहुंचाने के लिए ये सब किया गया। पंजाब हरियाणा हाईकोर्ट ने अंतरिम जमानत के साथ छह शर्तें लगाई हैं। इसमें कहा गया है कि मजीठिया देश छोड़कर नहीं जा सकते, उनका मोबाइल हर वक्त ऑन रहना चाहिए, उन्हें व्हाट्सएप के जरिए जांच एजेंसी को अपनी लाइव लोकेशन शेयर करनी होगी। मोहाली कोर्ट ने उनकी अग्रिम जमानत याचिका खारिज कर दी है, लेकिन हाईकोर्ट ने उन्हें अंतरिम जमानत देकर बड़ी राहत दी है और इसे चन्नी सरकार के लिए बड़ा झटका भी माना जा रहा है।
अंतरिम जमानत मिलने के बाद मजीठिया पहली बार मीडिया के सामने आए और चन्नी सरकार पर आरोप लगाया कि पूरी साजिश के तहत उन्हें फंसाया गया था। सिद्धू के खिलाफ अमृतसर ईस्ट से चुनाव लड़ने के सवाल पर मजीठिया ने कहा कि अगर उनके समर्थक चाहते हैं तो वो इसके लिए तैयार हैं। मजीठिया ने आगे ये भी कहा कि अगर मैं भागा था तो इस लिहाज से तो सिद्धू भी भागा था, राहु केतु को सब पता था। कहते हुए मजीठिया ने आगे ये भी कहा कि उन्हें मेरी लोकेशन पता थी। हालांकि ये राहु केतु कौन है पूछने पर मजीठिया ने कहा कि इसके बारे में समय आने पर बताएंगे। उन्होंने आगे ये भी कहा कि अग्रिम जमानत सबका अधिकार है, वे भी इसके लिए कोर्ट गए और उन्हें राहत मिली। मजीठिया ने पंजाब सरकार को चुनौती देते हुए कहा है कि अभी तो पार्टी शुरू हुई है, ट्रेलर के बाद पूरी फिल्म भी दिखाएंगे। मजीठिया ने आगे ये भी कहा कि उनके खिलाफ बाकायदा साजिश रची गई। ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन के तीन चीफ बदले गए, कई एसएसपी बदले गए। CM Channi ने खुद मुझे फंसाने की साजिश रची। इसमें डिप्टी सीएम सुखजिंदर रंधावा और एक एमएलए ने मिलकर अफसरों को धमकाया। यहां तक कि पुलिस अफसरों को करोड़ों रुपए के ऑफर भी दिए गए। इसके बावजूद कई अफसरों ने इनकार कर दिया। विक्रम मजीठिया ने सिद्धू के पंजाब मॉडल को बकरी मॉडल बताते हुए कहा कि वो मैं मैं करता है। सिद्धू जो बात कह रहे हैं वो पहले उन्हें आठ साल से पंजाब के वित्त मंत्री मनप्रीत सिंह बादल से कंफर्म करवा दें, तब पता चलेगा कि उसका कोई औचित्य है भी या नहीं। आपको बता दें कि बिक्रम सिंह मजीठिया अकाली दल के बड़े और कद्दावर नेता माने जाते हैं, जिनकी पंजाब की राजनीति में अच्छी पकड़ है। उन्हें प्रकाश सिंह बादल जनरल की संज्ञा देते हैं। मजीठिया को जमानत मिलने के बाद अकाली दल के प्रधान सुखबीर बादल ने कहा कि पूरी साजिश रचकर ये केस दर्ज किया गया था, जिसके लिए डीजीपी को खास तौर पर लगाया गया था। मजीठिया को जमानत मिलने से सच की जीत हुई है। वहीं सीएम चरणजीत सिंह चन्नी ने कहा कि मजीठिया को सिर्फ जमानत नहीं मिली है, केस खत्म नहीं हुआ है। आपको बता दें कि साल पुराने केस की फाइल को खोला गया था और मजीठिया को गिरफ्तार करने की कोशिश की गई थी, लेकिन मजीठिया पुलिस की नजरों से बच रहे थे और अब उन्हें हाईकोर्ट से अंतरिम जमानत मिल गई है। पंजाब में चुनाव है जिसकी तारीखों की घोषणा हो चुकी है, लेकिन इससे ठीक कुछ दिन पहले पंजाब सरकार और पुलिस की तरफ से इस केस को ओपन किया गया था। इस मामले पर अकाली दल ने पंजाब की चन्नी सरकार को निशाने पर लेते हुए कहा था कि ये बदले और राजनीति की भावना से प्रेरित होकर कार्रवाई की गई है। हालांकि अब मजीठिया एक बार फिर से चुनावी मैदान में उतरने को तैयार हैं, जिसका फायदा अकाली दल को जरूर मिलेगा। आपकी इस पर क्या राय है, हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं। तब तक के लिए बने रहिए Capital TV के साथ। जय हिंद।